क्या आपने कभी सोचा है कि हम चार बिंदुओं का उपयोग करके कितने आकार बना सकते हैं? हम जितना बनाना चाहें उतना आकार बना सकते हैं। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं कि कितने सारे आकार बन चुके हैं इन चार बिंदुओं से। चलिए अब इनमें से कुछ चतुर्भुजों पर चर्चा करें। सबसे पहला चतुर्भुज है समलंब, जिसे अंग्रेजी में Trapezium भी कहते हैं। यदि एक चतुर्भुज में कोई एक सम्मुख भुजाओं का युग्म समांतर है तो वह समलंब चतुर्भुज कहलाता है। अब हम समलंब चतुर्भुज के कुछ उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर खिड़की समलंब के आकार में है। रेलवे ब्रिज भी समलंब का आकार है। तो हम कह सकते हैं कि कोई भी चार भुजाओं वाली आकृति जिसकी कोई दो सम्मुख भुजाएँ समांतर हो, समलंब कहलाती है। दूसरा चतुर्भुज का प्रकार है समांतर चतुर्भुज, जिसे हम अंग्रेजी में Parallelogram भी कहते हैं। समांतर शब्द से हम कह सकते हैं कि समांतर चतुर्भुज में समांतर भुजाओं का कुछ उपयोग है। जब दोनों परस्पर सम्मुख भुजाओं के युग्म समांतर हो तो वह एक समांतर चतुर्भुज कहलाते हैं। दो समांतर भुजाओं के युग्म कुछ इस प्रकार हैं। PQ SR के समांतर है। हम इसे इस तरह लिख सकते हैं, PQ parallel to SR। हम समांतर भुजाएँ दिखाने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं और हम समांतर भुजाओं को तीर के निशान से दर्शाते हैं, जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हैं। तो हम इसे इस प्रकार लिखेंगे, PS parallel to QR। तो यदि एक चतुर्भुज की सम्मुख भुजाओं के दोनों युग्म समांतर है तो यह एक समांतर चतुर्भुज कहलाती है। तो अब हम समांतर चतुर्भुज तथा समलंब से अच्छी तरह परिचित हो चुके हैं। तो चलिए दोनों आकृतियों की तुलना करते हैं। समलंब में एक सम्मुख भुजाओं का युग्म समांतर होता है। समांतर चतुर्भुज में प्रत्येक सम्मुख भुजाओं का युग्म समांतर होता है। तो हम कह सकते हैं कि समांतर चतुर्भुज एक समलंब है। जी हाँ, क्योंकि इसके पास एक सम्मुख भुजाओं का समांतर युग्म है। क्या हम यह भी कह सकते हैं कि प्रत्येक समलंब एक समांतर चतुर्भुज होता है? नहीं। देखते हैं ऐसा क्यों होता है। क्योंकि हम जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज में प्रत्येक सम्मुख भुजाओं का युग्म समांतर होता है तथा समलंब में सिर्फ एक युग्म ही समांतर होता है।
अब हम समांतर चतुर्भुज की एक विशेष स्थिति पर चर्चा करेंगे। आयत, जिसे हम अंग्रेजी में Rectangle भी कहते हैं। ये एक आयत है क्योंकि इसकी दो सम्मुख भुजाएं समांतर है, ए बी समांतर है डी सी के तथा ए डी समांतर है बी सी के। लेकिन इस आकृति में विशेष क्या है? किस तरह से यह आकृति पिछले वाली आकृति से भिन्न है? दोनों आकृतियों की तुलना करने पर हम पाते हैं कि पहली आकृति में सभी कोण 90 डिग्री है तथा दूसरी आकृति में कोणों को 90 डिग्री होना जरूरी नहीं है। तो यह विशेष समांतर चतुर्भुज एक आयत है तथा यहाँ पर सम्मुख भुजाएं समांतर है तथा सभी कोण 90 डिग्री हैं। हम यह भी कह सकते हैं कि प्रत्येक आयत एक समांतर चतुर्भुज है क्योंकि इसमें सम्मुख भुजाओं का प्रत्येक युग्म समांतर है। हम आयत के कुछ उदाहरण ले सकते हैं, जैसे कि नोट का आकार एक आयत है, कॉपी या किताबें। अब चौथा प्रकार का चतुर्भुज है वर्ग, जिसे हम अंग्रेजी में Square कहते हैं। वर्ग भी एक समांतर चतुर्भुज है क्योंकि सम्मुख भुजाओं के दोनों युग्म समांतर है। वर्ग के कुछ गुण: सभी भुजाएं समान हैं, सभी कोण 90 डिग्री के हैं। क्योंकि वर्ग में सम्मुख भुजाएं समान हैं तथा सभी कोण 90 डिग्री है, इसलिए हम कह सकते हैं कि सभी वर्ग आयत होते हैं। हम वर्ग के कुछ उदाहरण ले सकते हैं। पासा की प्रत्येक सतह चौकोर आकार की होती है। घड़ी, यहाँ पर घड़ी का आकार भी एक वर्ग है। पांचवा प्रकार का चतुर्भुज है समचतुर्भुज, जिसे हम अंग्रेजी में Rhombus कहते हैं। समचतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज है जिसकी चारों भुजाएं समान हैं। ध्यान दें कि यदि हम वर्ग को फैलाते हैं तो हमें एक समचतुर्भुज प्राप्त होता है। यहाँ से हम कह सकते हैं कि प्रत्येक वर्ग एक समचतुर्भुज है। छठा प्रकार का चतुर्भुज है पतंग, जिसे हम अंग्रेजी में Kite कहते हैं। एक चतुर्भुज ए बी सी डी में ए डी बराबर है सी डी के तथा ए बी बराबर है सी बी के, तो हम कह सकते हैं कि साथ वाली भुजाओं के दो युग्म समान होते हैं और इसे पतंग कहते हैं। ये एक समांतर चतुर्भुज नहीं है क्योंकि यहाँ सम्मुख भुजाएं समांतर नहीं हैं। चलिए अभी तक जो हमने पढ़ा उसकी संक्षेप में चर्चा कर लेते हैं। हमने पढ़ा समलंब, समांतर चतुर्भुज, आयत, वर्ग, समचतुर्भुज और पतंग के बारे में।